एक दफ़ा का जिक्र है, जंगल का बादशाह एक शेर था। वो बहुत ताकतवर था और तमाम जानवर इससे डरते थे। एक दिन वो जंगल में घूम रहा था जब उसे एक हाथी मिला। हाथी भी बहुत ताकतवर था और इसे शेर से डर नहीं लगता था।
शेर ने हाथी को देखा और इससे कहा, क्या तुम मुझसे डरते नहीं हो? हाथी ने कहा, नहीं, मैं तुमसे डरता नहीं हूँ। तुम शेर हो, लेकिन मैं भी एक हाथी हूँ। हम दोनों ही ताकतवर हैं। शेर ने कहा, लेकिन मैं जंगल का बादशाह हूँ। तुम्हें मुझसे डरना चाहिए। हाथी ने कहा, तुम जंगल के बादशाह हो सकते हो, लेकिन मैं अपने जंगल का बादशाह हूँ। मुझे तुमसे कोई खौफ नहीं। शेर गुस्से में आ गया और हाथी पर हमला कर दिया। हाथी ने मुकाबला किया और दोनों जानवरों के दरमियान भयानक जंग शुरू हो गई। जंग तवील अरसा तक जारी रही। दोनों जानवर थक चुके थे, लेकिन कोई भी हार मानने को तैयार नहीं था। आखिरकार शेर ने हाथी को शिकस्त दे दी। हाथी जमीन पर गिर गया और शेर इसके ऊपर खड़ा हो गया। शेर ने कहा, मैंने तुम्हें शिकस्त दे दी है, क्या तुम अब मुझसे डरते हो? हाथी ने कहा, मैं तुमसे डरता नहीं हूँ। तुमने मुझे शिकस्त दे दी है, लेकिन मैं फिर लड़ूंगा। मैं कभी हार नहीं मानूंगा। शेर को हाथी की हिम्मत पसंद आई। इसने कहा, तुम बहुत बहादुर हो, मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। हाथी ने कहा, मैं भी तुमसे दोस्ती करने के लिए खुश हूँ। और इस तरह शेर और हाथी दोस्त बन गए। वो हमेशा एक दूसरे के लिए मौजूद थे और वो जंगल में खुशी खुशी जिंदगी गुजारते रहे। कहानी का सबक। कहानी का सबक यह है कि हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। चाहे हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हों, हमें हमेशा लड़ते रहना चाहिए। हमें हमेशा बहादुर और हिम्मत वाले होना चाहिए।